एक तरफ सरकार बच्चो को मध्यान भोजन के लिए लाखो रुपए खर्च कर रही है लेकिन मगरौन के माध्धमेक शाला में बच्चो को पांच माह से मध्यान भोजन नहीं दिया गया जब इस संबंद में समू संचालक से जानकारी मांगी गई तो वो जवाब देने में आनकानी करते नजराए ग्रामडो का आरोप है कि समू संचालक और अधिकारियों के मिली भगत से मध्यान भोजन के लिए आए पैसे का बंदरबाट किया जा रहा है यही बचा है कि बच्चो को कई महीने से मध्यान भोजन नहीं दिया गया यह हमेए बच्चो के लिए नहीं बच्चो के लितारा है